हरिद्वार से बीजेपी के लोकसभा प्रत्याशी पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हमारे साथ हैं, परिवार के साथ वोट करने पहुंचे थे। सर, मताधिकार का आपने प्रयोग कर दिया है, आज का दिन बहुत बड़ा दिन है, लोकतंत्र का पर्व है, क्या कहेंगे?
निश्चित रूप से इससे बड़ा यज्ञ कोई और हो नहीं सकता है, जिसमें करोड़ों लोगों को आहुति देने का मौका मिल रहा है और लोकतंत्र में इतनी बड़ी शक्ति मतदाता को दी है कि उनको देश के भविष्य का निर्धारण करना है। सबसे बड़ी बात यह है कि एक साधारण व्यक्ति और देश का जो बहुत बड़े वैज्ञानिक हैं, पॉलिटिशियंस हैं, सबका राइट बराबर है और इसलिए मैं तमाम मतदाताओं से कहूँगा कि हम अपने मत का इस्तेमाल जरूर करें, जरूर करें। जब हम अपने घर के छोटे से काम के लिए हंड्रेड परसेंट प्रयास करते हैं तो देश के भविष्य के लिए भी हमको अपने हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स लगाने चाहिए।
आपको क्या लगता है सर, मुद्दा क्या बड़ा रहने वाला है? क्योंकि राष्ट्रीय मुद्दे को ध्यान में रख के लोग वोट करना चाहिए या लोकल मुद्दे पे ध्यान में होना?
लोकसभा का चुनाव है, हमेशा उसमें राष्ट्रीय जो मुद्दे हैं वो प्रभावी रहते हैं और उत्तराखंड तो मैं कहूं कि राष्ट्रीय मुद्दों से हमेशा प्रभावित होता है। चाहे विधानसभा के भी चुनाव हैं तो वो केंद्र की ओर जरूर देखता है, क्योंकि यहाँ के जो नागरिक हैं उनमें राष्ट्रवाद ये बहुत कूट कूट कर भरा हुआ है और इसलिए वो राष्ट्रीय मुद्दों से हमेशा उत्तराखंड प्रभावित होता रहा है।
लेकिन आपके जो प्रतिद्वंदी हैं वो कांग्रेस के बड़े नेता हैं, पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत उनके बेटे हैं, आपको लगता है कि कांटे की टक्कर है इस मुकाबले में?
नहीं, कांटा ही नजर नहीं आ रहा कहीं।
लेकिन वो आपको लगातार आरोप भी लगा रहे हैं सर, वो कह रहे हैं कि रमेश पोखरियाल जो दो साल से सांसद थे उनका टिकट क्यों काटना पड़ा, क्योंकि काम नहीं हुआ है इसलिए।
हाँ, तो हरीश रावत जी का रिकॉर्ड तो जीतने का कम है, हारने का ज्यादा है। उन्होंने तो एक एक करके परिवार के सब लोगों को भी एक्सपोज कर दिया है, सबकी हालत बता दी, तो उनके लिए मैं क्या बोलूं।
बातचीत के लिए तो त्रिवेंद्र सिंह रावत पूर्व मुख्यमंत्री और लोकसभा प्रत्याशी हैं बीजेपी के हरिद्वार सीट से, और हरिद्वार सीट पर उनके मुकाबले कांग्रेस ने हरीश रावत जो कि कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं उनके बेटे वीरेंद्र रावत को खड़ा किया है। तो कड़ा मुकाबला जरूर है। हालांकि Trivendra Rawat कहते हैं कि कोई कांटे की टक्कर नहीं, कांटा कहीं नजर नहीं आ रहा है। तो।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।